Hello everyone, कैसे हैं आप सब? मैं नीरोगरवाल एक बार फिट से आपका स्वाख करती हूँ आज हम क्लास आठ का चैप्टर एट सर्वनाम पढ़ेंगे सर्वनाम जैसा कि आप जानते हो, इंगलिश में आप इसे प्रोनाउन केते हैं सर्वनाम के डेफिनेशन होती है, जिन शब्दों का प्रियोग संग्या के इस्तान पर किया जाता है कहने का मतलब संग्या आप जानते हो, क्या होती है, किसी वस्तु, व्यक्ति, इस्तान या पधात के नाम को संग्या कियते हैं तो संग्या शब्दों के इस्तान पर सर्वनाम का प्रयोग, वही क्या क्या राता है, सर्वनाम, आप बुख़ो लिए, आपको अच्छे से समिन में आएगा, जे शब्दों का प्रयोग संग्या के इस्तान पर किया जाता है, वह सर्वनाम क्या राता है, जैसे हम संग्या में क सर्वनाम के छे प्रकार के भेद बताए गए हैं देखिए पुरुष वाचक, निश्य वाचक, अनिश्य वाचक, संबंध वाचक, प्रश्न वाचक और लास्ट निज्वाचक ये छे प्रकार के सर्वनाम के भेद हैं देखिए पुरुष वाचक सर्वनाम किसे कहते हैं जिन स सर्वनाम शब्द से कहने वाले, सुनने वाले या अन्य व्यक्ति के बारे में हमें ग्यान हो। जिन सर्वनामों के द्वारा हम कुछ कहने वाला व्यक्ति हो। या सुनने वाला व्यक्ति हो। उन व्यक्ति को हमें बोध हो ग्यान हो। वो कौन सा सर्वनाम कहलाता है इन्होंने उत्तम पुरुष मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष उत्तम पुरुष होता है फर्स पर्सनल मध्यम पुरुष होता है सेकिंड पर्सनल और अन्य पुरुष होता है थर्ड पर्सनल देखिए उत्तम पुरुष जिन सर्वनां का प्रयोग बोलने वाला तथा ल यह किसमें आते हैं उत्तम पुरुष सर्वनाम में, अब आता है मध्यम पुरुष सर्वनाम, जिन सर्वनामों का प्रयोग जिन से बात की जाए, यानि से बात की जाए, वे मध्यम पुरुष कहलाते हैं, जैसे आप, तुम, तुम्हारा आदी, लास्ट इसमें हैं, अन्या प तिक लिए आप बात कर रहे हैं वो, जैसे वह, वे, उनका किसी तीसरे व्यक्ति के बारे में बात्चीत, सैकेंड आता है आपका निश्यवाचक सर्वनाम, निश्यवाचक सर्वनाम क्या होता है, जिन सर्वनाम शब्द से किसी निश्यत व्यक्ति या व्यस्तू का बोध हो, निश्यत, हमें एक निश्यत वस्तु मिलती है, निश्यत व्यक्ति के बारे में बात कर रहे हैं, वो क्या क्यलाता है, निश्यवाचक सर्वनाम, जैसे यह पुस्तक मेरी है, निश्यत है इस बात पर, हम पक्का हैं, इस पर शौर है, कि हाँ यह पुस्तक मेरी है, तो वहां कौ राम श्याम का अब देखिए इन वाक्यों में यह वह निश्य साचक सर्वनाम है समीख व्यक्ति इस्ति या वस्तु के लिए यह यह आधी प्रेवत होते हैं दूर इस्तित व्यक्ति या वस्तु के लिए वह वह वे आधी प्रेवत होते हैं थार नमबर का सरवनाम आपके आता है अनिश्यवाचक जिसका कोई निश्यत नहीं है जैसे जिर सरवनाम शब्द से किसी व्यक्ति या वस्तु का निश्यत ग्यान नहीं हो। हमें कुछ पता नहीं कि किसका है क्या है कौन है कैसा है वो देखिए उधारन से समझिए कोई गाना गा रहा है अब कोई गाना गा रहा है लेकिन हम शूर नहीं है कि कौन गा रहा है लेकिन हम क्या के सकते हैं कोई गा रहा है हम शूर नहीं है यानि आनिश्यत हैं सैके उधारन यहां से कुछ सुनाई नहीं दे रहा है यहां से कुछ अब यहां से कहां से घर से चट से कमरे से लेकिन हमें पता नहीं है लेकिन यहां से कुछ सुनाई नहीं दे रहा है हम आनिश्चिते इस वाक्य में फूर्थ है संबंद वाचक सर्वनाम अब रिलेटिव जो सर्वनाम ए जो सत्य बोलता है वह ड़ता नहीं है। तो यहां उसी से सम्मन बताया है। सत्य बोलने वाले से ही। कि जो सत्य बोलता है वह ड़ता नहीं है। झिसको पैसा ह 계 ichin वह परिश्रम करे। ये बात सही है कि परिश्रम करने वाले को ही मैनत का अफल मिलता है तो जो परिश्रम करेगा मैनत करेगा उसे ही पैसा मिलेगा फाइफ नमबर पर आता है प्रश्न वाचक सर्वनाम जो सर्वनाम प्रश्न पूछने के लिए प्रियोग किये जाते हैं अब यहां आता है प्रश्ण पूछने के लिए, तो जो सर्वनाम प्रश्ण पूछने के लिए प्रयोग किया जाते हैं, वह कौन से सर्वनाम प्रश्ण वाचक सर्वनाम कहलाते हैं, जैसे कोन आया, अब कोन आया, प्रश्ण कर रहे हैं, कोन आया है, हम प्रश्ण पूछते ह आपका सर्वरनाम आता है जो सर्वनाम वाक्य में नीज मतलब अपना जो सर्वनाम वाक्य में करता के साथ जो करने उसे हम क्या करते हैं निजवाचक सरनाम जैसे हमें अपना काम स्वेयम करना चाहिए खुद के लिए आ रहा है यह बात करता के लिए मैं करने वाला और मेरे लिए यह बात आ रही है हमें अपना काम स्वेयम करना चाहिए यानि मैं मेरा काम स्वेयम करूं सेकिन अधारन देखि सर्वनाम बताए गए हैं आपको और इन छे को ही आपको उधारन के दोरा समझाया गया है सर्वनाम संग्या के बाद सर्वनाम आता है और संग्या और सर्वनाम की जो विशेशता बताते हैं वो क्या कहलाते हैं विशेशता वो हम आगे के पार्ट में पढ़ेंगे अभी इसके देखिए यहां पर प्रेश्ण उतर दिया हुए है यह प्रेश्ण उतर और बुक का जो वर्क दिया हुआ है वो आपको पीडियेव के द्वारा समझा दिया जाता है प्लीज आप यह वर्क कापी में जरूर करें क्योंकि आपसे कापी चेकिंग करने के लिए मंगबाई जाएगी इसलिए बच्चों जिसने भी अविता कारे नहीं किया है कोई सभी सब्जक्ट हो तो वो अपना कारे कर ले ताकि उ अब मिठ हो सके और वो चेक हो सके जाने वाएगी